हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel R S study point ten में स्वागत है। दोस्तों मैं हूं आर एस सर। मैं आज आपको पढ़ाने जा रहा हूं कच्चा school, class high school science के महत्वपूर्ण प्रश्न, जिसमें मैं आपको कवर करूंगा इम्पोर्टेंट बहुविकल्पीय प्रश्न के बारे में बताऊंगा और मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न हैं। इन प्रश्नों को आप अच्छे तरीके से याद कर लीजिए, जिससे आने वाली परीक्षा में इसमें हम देखते हैं कि सही विकल्प चुनकर लिखिए। आपको इसमें सही विकल्प चुनकर लिखना है। पहला प्रश्न है, किसी रासायनिक अभिक्रिया की पहचान निर्धारित की जाती है। तो किसी रासायनिक अभिक्रिया की पहचान किससे की जाती है? नंबर एक है अवस्था में परिवर्तन, नंबर दो रंग में परिवर्तन, नंबर तीन तापमान में परिवर्तन और नंबर चार ऑप्शन दिया हुआ है उपरोक्त सभी। तो किसी रासायनिक अभिक्रिया की पहचान अपन कर सकते हैं कि अवस्था में परिवर्तन से भी कर सकते हैं, रंग में परिवर्तन हुआ तब भी कर कर सकते हैं, और तापमान में जो चेंजिंग हुआ उससे भी हम किसी रासायनिक अभिक्रिया की पहचान कर सकते हैं। तो इसमें बच्चों आपका सही आंसर होगा कि उपरोक्त सभी। क्या होगा बच्चों इसमें सही आंसर आपका? उपरोक्त सभी इसमें सही आंसर है। अगला प्रश्न देखते हैं कि प्रश्न नंबर दूसरा है, रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं? तो नंबर एक उत्पाद, नंबर दो अभिकारक, नंबर तीन यौगिक, नंबर चार मिश्रण। तो रासायनिक अभिक्रिया में जो भाग लेते हैं उन पदार्थों को क्या कहते हैं? तो इसमें आपका सही आंसर होगा बच्चों अभिकारक। किसी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ अभिकारक कहलाते हैं। पार्ट एक का प्रश्न है, चैप्टर एक का प्रश्न है, ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है बच्चों। ठीक उसी प्रकार से प्रश्न नंबर तीसरा प्रश्न देखते हैं, निम्न में कौन सा भौतिक परिवर्तन नहीं है? जो आपको चार ऑप्शन दिए हुए हैं इसमें भौतिक परिवर्तन कौन सा नहीं है? नंबर एक है खौलते पानी से जल बाष्प बनाना, नंबर दो बर्फ का पिघलकर जल बनना, नंबर तीन एलपीजी का दहन और नंबर चार नमक का पानी में घुलना। तो इसमें आपका सही आंसर होगा बच्चों, इसमें आप सही आंसर बताइए, इसमें आपका सही आंसर है कि एलपीजी का दहन। एलपीजी का दहन है जो भौतिक परिवर्तन नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं, लेड नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र क्या होगा? P B N O three, P B N O three का whole twice, P B two N O three और P B N three O two. तो इसमें आपका सही आंसर होगा बच्चों इसमें आप देख लीजिए इसका सही आंसर होगा P B N O three का होल ट्वाइस, इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न देखते हैं, सोने और प्लेटिनम को गलाने वाले अम्ल का नाम क्या होता है? सोना और प्लेटिनम जो होते हैं उसको गलाने वाला अम्ल होता है, उसका नाम क्या है? ऑप्शन दिया हुआ है एक्वारेजिया, सांद्र नाइट्रिक अम्ल, सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, इनमें से कोई नहीं। इसमें आपका सही आंसर होगा बच्चों एक्वारेजिया, आपका सही आंसर है एक्वारेजिया। अगला प्रश्न है, बेकिंग पाउडर बनाने में प्रयुक्त अवयवों में से एक अवयव सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट है, तो दूसरा अवयव क्या होगा? ऑप्शन है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, दूसरा टार्टरिक अम्ल, तीसरा एसिटिक अम्ल, चौथा सल्फ्यूरिक अम्ल। तो इसमें आपका सही आंसर होगा दूसरा कि टार्टरिक अम्ल। अगला प्रश्न है, टमाटर में कौन सा अम्ल उपस्थित होता है? टमाटर में कौन सा अम्ल उपस्थित होता है? तो इसमें आपका क्वेश्चन ऑप्शन दिए हुए हैं एसिटिक अम्ल, ऑक्सैलिक अम्ल, टार्टरिक अम्ल और साइट्रिक अम्ल। इसमें आपका सही आंसर है टार्टरिक अम्ल। सॉरी बच्चों, ये गलत हो गया कि टमाटर में जो अम्ल उपस्थित होता है वो टार्टरिक अम्ल नहीं होता, उस वो होता है ऑक्सैलिक अम्ल। और देखते हैं कि पीएच स्केल की परास कितनी होती है। पीएच स्केल होता है जिसकी परास कितनी होती है, वन से टेन, एक से सौ, जीरो से चौदह और एक से चौदह। तो इसमें जो पीएच स्केल की परास होती है जीरो से चौदह तक होती है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, पतले तारों में धातुओं को खींचे जा सकने की क्षमता क्या कहलाती है? पतले तार होते हैं उसमें धातुओं को खींचते हैं, उस क्षमता को क्या कहते हैं? तन्यता, आघात वर्धनीयता, चालकता या ध्वनिकता। तो इसमें आपका सही आंसर है तन्यता। अगला प्रश्न है, क्षारीय धातुएं क्या होती हैं? क्षारीय धातुएं क्या होती हैं? ऑप्शन मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, सोडियम, चांदी। इसमें आपका सही आंसर है चारवें नंबर का है सोडियम। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी धातु है उसमें चमक होती है? तो सल्फर में चमक नहीं होती है, ऑक्सीजन में नहीं होती है, नाइट्रोजन में नहीं होती है, आयोडीन में होती है। तो ये क्या ऑप्शन है आपका? आयोडीन है ऑप्शन है कि जो आयोडीन में चमक नहीं होती है।
अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। इंपोर्टेंट प्रश्न है, परीक्षा की दृष्टि से अच्छा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी मिश्र धातु में पारद अवयव होता है? निम्नलिखित में से ऐसी कौन सी धातु है जिसमें पारद अवयव होता है? तो पीतल है पहला ऑप्शन, दूसरा है कॉपर, तीसरा है अमलगम, चौथा है स्टील। तो इसमें आपका बच्चों सही आंसर होगा अमलगम, तीसरा वाला नंबर का अमलगम। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया पौधे के किस भाग में होती है? तो ऑप्शन दिए हुए हैं जड़, तना, फूल, पत्ती। तो इसमें आपका सही आंसर होगा पत्ती। प्रकाश संश्लेषण क्रिया होती है जो पौधे के पत्ती वाले भाग में होती है। अगला प्रश्न है, श्वसन की प्रक्रिया होती है अपचयन, उपचयन, अपचयन, अवशोषण, उत्सर्जन। इसमें आपका सही आंसर अपचयन। अगला प्रश्न है, भोजन नली का कौन सा भाग यकृत से पित्तरस प्राप्त करता है? भोजन नली का कौन सा भाग है जो यकृत से पित्तरस प्राप्त करता है? तो आमाशय, अग्नाशय, छोटी आंत, बड़ी आंत। इसका आंसर है चार बार बड़ी आंत। सॉरी बच्चे, इस प्रश्न में मिस्टेक हो गई थी। ये आपका जो भोजन नली का जो भाग है वो आपका छोटी आंत होगा, बड़ी आंत नहीं है, छोटी आंत आपका सही आंसर है। अगला प्रश्न है, आमाशय में पाए जाते हैं H C L B, H C L, H C L का पूरा नाम होता है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का सूत्र है। प्रोटीन, पाचक एंजाइम, श्लेष्मा, उपरोक्त सभी। इसमें आपका आंसर होगा उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है, ग्लूकोज का पायरुवेट में विखंडन होता है तो उसे क्या कहते हैं? कोशिका द्रव्य में, माइटोकॉन्ड्रिया में, डीएनए में, केंद्रक में। तो ग्लूकोज का जो पायरुवेट में विखंडन होता है वो किसमें होता है? कोशिका द्रव्य में होता है बच्चों। किसमें होता है? कोशिका द्रव्य में, कोशिका द्रव्य में। अगला प्रश्न है, प्लाज्मोडियम में जनन होता है, प्लाज्मोडियम होता है उसमें जनन किस? ऑप्शन विखंडन द्वारा, बहुखंडन द्वारा, स्पोर द्वारा, मुकुलन द्वारा। इसमें आपका सही आंसर है स्पोर के द्वारा प्लाज्मोडियम में जो रिप्रोडक्शन की रिएक्शन होती है वो। अगला प्रश्न है, पुनरुद्भवन की प्रक्रिया किन जीवों में पाई जाती है? पुनरुद्भवन की क्रिया है वो किन किन जीवों में पाई जाती है? तो हाइड्रा एवं प्लेनेरिया, स्पायरोगायरा, हाइड्रा एवं प्लाज्मोडियम, प्लेनेरिया एवं प्लाज्मोडियम। तो इसमें आपका सही आंसर पहला ही आंसर है कि हाइड्रा एवं प्लेनेरिया में पुनरुद्भवन की जो रीजनरेशन होती है वो पाई जाती है। अगला प्रश्न है, बीजाणु द्वारा प्रजनन होता है राइजोपस के द्वारा, हाइड्रा द्वारा, उपरोक्त सभी और प्लेनेरिया द्वारा। तो इसमें आपका सही आंसर हुआ राइजोपस द्वारा, राइजोपस द्वारा। स्त्रियों में यौवनारंभ की आयु होती है दस से बारह वर्ष, बारह से सोलह वर्ष, सोलह से बीस वर्ष, उपयुक्त में से कोई नहीं। इसमें आपका आंसर होगा दूसरा, बारह से सोलह वर्ष के बीच में। अगला प्रश्न है, मनुष्य में लिंग निर्धारण होता है गुणसूत्रों द्वारा, आरएनए द्वारा, माइटोकॉन्ड्रिया द्वारा, केंद्रक द्वारा। तो इसमें होता है लिंग निर्धारण गुणसूत्रों के द्वारा होता है।